Hello everyone, welcome to this channel. I am CS RIITU. आज का वीडियो है CDSL लिमिटेड पर। CDSL लिमिटेड का स्टॉक आजकल बहुत फोकस में है बिकॉज कंपनी ने अपनी हिस्ट्री में पहली बार bonus इशू का announcement किया है। वन इस टू वन की रेशियो के bonus इशू का announcement हुआ है CDSL लिमिटेड में। ये स्टॉक का प्राइस जो करंटली आपको ट्वेंटी फाइव हंड्रेड रुपीज़ का नजर आ रहा है, वो इस bonus इशू के कंप्लीट होने के बाद ट्वेल्व फिफ्टी रुपीज़ का हो जाएगा। सो आज के इस वीडियो में हम CDSL के bonus इशू की डिटेल्स को जानेंगे। बिना किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आपसे रिक्वेस्ट है लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब भी करिएगा ताकि हमें मोटिवेशन मिले। CDSL लिमिटेड की बात करें तो कंपनी ने कभी भी bonus इशू का announcement नहीं किया है। कंपनी dividend ही देती है। ये पहली बार कंपनी की हिस्ट्री में ऐसा हुआ है कि कंपनी bonus इशू लेकर आ रही है। Bonus इशू का रेशियो कंपनी ने वन इस टू वन का बताया है। अगर आप वन शेयर इस कंपनी का होल्ड करते होंगे जिसकी फेस वैल्यू रुपीज़ टेन है, तो वन शेयर कंपनी आपको जिसकी फेस वैल्यू रुपीज़ टेन होगी bonus में देगी। क्योंकि ये bonus इशू कंपनी लेकर आ रही है तो इसके लिए कंपनी अपने शेयर होल्डर का अप्रूवल भी लेगी। और इस bonus इशू की record date भी अनाउंस हो गई है। Record date वीडियो में आगे जानेंगे। Bonus इशू के एडजस्टमेंट की बात करें तो जब भी वन इस टू वन का bonus इशू किसी भी स्टॉक में होता है तो इसका एडजस्टमेंट स्टॉक के प्राइस में कैसे देखने को मिलता है, चलिए समझते हैं। सपोज आपके पास किसी कंपनी के हंड्रेड शेयर हैं, उस शेयर का प्राइस है seventy five rupees before bonus issue, तो आपकी टोटल इन्वेस्टमेंट हो गई सेवेंटी फाइव हंड्रेड रुपीज़। अब company one is to one का bonus लेकर आई है तो आपके शेयर डबल हो जाएंगे, हंड्रेड के टू हंड्रेड हो जाएंगे, शेयर का प्राइस हाफ हो जाएगा यानी कि सेवेंटी फाइव से थर्टी सेवन पॉइंट फाइव हो जाएगा। तो आपकी टोटल इन्वेस्टमेंट इस केस में भी two hundred into thirty seven point five, seventy five hundred rupees ही रहेगी। सो bonus इशू के केस में आपको एडिशनल शेयर यानी कि bonusshare तो मिलते हैं, लेकिन स्टॉक के प्राइस में एडजस्टमेंट हो जाता है, स्टॉक का प्राइस bonus की रेशियो में एडजस्ट हो जाता है। इस केस में वन इस टू वन का रेशियो है तो स्टॉक का प्राइस हाफ हो जाएगा, नंबर ऑफ शेयर डबल हो जाएंगे। अब CDSL के bonus इशू की डिटेल्स की बात करें तो कंपनी इस bonus इशू के थ्रू 10 करोड़ 45 लाख इक्विटी शेयर इशू करने वाली है एज bonusshare. ये bonus इशू कंपनी करेगी अपने फ्री रिजर्व में से, इंक्लूडिंग जनरल रिजर्व और रिटेन्ड अर्निंग में से। वन इस टू वन का bonus का रेशियो है, जैसा कि मैंने पहले ही बताया, एक शेयर है तो एक share bonus में मिलेगा, टेन शेयर है ट्वेंटी हो जाएंगे, ट्वेंटी है फोर्टी हो जाएंगे, इसी तरीके से आपके नंबर ऑफ शेयर डबल हो जाएंगे। शेयर कैपिटल प्री और पोस्ट bonus की बात करें तो प्री bonus शेयर कैपिटल है CDSL लिमिटेड की 10 करोड़ 45 लाख इक्विटी शेयर के, जिनकी फेस वैल्यू टेन रुपीज़ है। और bonus इंप्लीमेंट करने के बाद एक नंबर ऑफ शेयर डबल हो जाएंगे यानी 20 करोड़ 90 लाख हो जाएंगे, फेस वैल्यू 10 ही रहेगी। इस bonus इशू को करने के लिए कंपनी 10 करोड़ 94 लाख 93,000 कैपिटलाइज करेगी अपने जनरल रिजर्व में से और अराउंड 93.55 करोड़ कैपिटलाइज करेगी अपनी रिटेन्ड अर्निंग में से। और कंपनी के फ्री रिजर्व और शेयर प्रीमियम अकाउंट का बैलेंस एज ऑन मार्च 31 2024 ये है। जनरल रिजर्व का बैलेंस है 10 करोड़ 94 लाख 93,000 और रिटेन्ड अर्निंग का बैलेंस है 1047 करोड़। कल ही कंपनी ने इस bonus इशू के लिए record date का announcement भी कर दिया है। 9 अगस्त की एक्सचेंज फाइलिंग में कंपनी ने बताया है कि इस bonus इशू के लिए रिकॉर्ड डेट रहेगी 24 अगस्त 2024 और इस bonus इशू के लिए कंपनी अपने शेयर होल्डर्स का अप्रूवल भी लेगी, जैसा कि मैंने पहले भी बताया। तो ये अप्रूवल कंपनी लेगी आने वाली एनुअल जनरल मीटिंग में। कंपनी ने कल की एक्सचेंज फाइलिंग में ये भी बताया है कि कंपनी की ट्वेंटी एनुअल जनरल मीटिंग होनी है 17 अगस्त 2024 को और उसी एनुअल जनरल मीटिंग में कंपनी अपने शेयर होल्डर से इस bonus इशू के लिए भी अप्रूवल लेगी। अब वीडियो कंक्लूड करने से पहले ये भी जान लेते हैं ये bonusshare कब तक क्रेडिट हो जाएंगे एलिजिबल शेयर होल्डर्स को। शेयर होल्डर वो एलिजिबल होंगे जो रिकॉर्ड डेट पे कंपनी के शेयर होल्ड करते होंगे, यानी कि 24 अगस्त 2024 को कंपनी के शेयर होल्डर होंगे। और ये bonus इशू कब तक कंप्लीट हो जाएगा, तो इस पर कंपनी ने बताया है within two months from the date of board approval, यानी कि ये bonus इशू कंप्लीट हो जाएगा ऑन और बिफोर 1 सितंबर 2024। 1 सितंबर तक bonusshare आपके डीमैट अकाउंट में क्रेडिट हो जाएंगे। सो ये है CDSL के bonus इशू की सभी डिटेल्स। आज की वीडियो में इतना ही। लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। Thank you.